हेलो गाइज आपका स्वागत है हमारे न्यू व्लॉग में तो आज हम जा रहे हैं गड मंदिर में जो यहां से थोड़ी दूरी पर है और टाइम हो चुके हैं दो बच चुके हैं और यहां से नजदीक है तो इसलिए हम थोड़ा अराम से जा रहे हैं और शीवी के बापा क्य है था कि हम लोग जा रहे हैं गडवाली माता तो वह ऐसे बोलते हैं गडवाली माता वैसे माता महिश्वरी जी का मंदिर है वो और वो सामने है हमारे घर के बिल्कुल सीधा सामने टावर सा दिख रहा होगा वो उधर है यह जो टावर है यहीं पर मंदिर है पुराना वहां तो जाता रहता था लेकिन पहला जो व्लॉग था वहीं का बनाया था और आज उसके बाद भी कहीं बीच में बनाया होगा एक दो बार व्लॉग लेकिन उस टाइम व्यूज इतने आते नहीं थे तो चलिए आज आप लोगों को दिखाते हैं गड़वाली माता महिश्व अब सारी जिंदगी उनके साथ तो आप लोगों को मौका मिलता है जब भी टाइम होता है जब भी साथ हमारा एक लोकेशन के अगर हमारा प्लैन बन जाए तो हम लोग साथ में जुरूर ट्रैवल करते हैं बाकि अभी वह लोग बीड आयो हैं बीड में रुके हूए हैं मौका मिलेगा हम लोग साथ में ट्रैवल करेंगे वैसे हमारा भी प्लैन है कहीं एक और नहीं ट्रिप पे जाने का लगबग 15 दिन की ट्रिप तो वहां हम जाएंगे लेकिन वहां वो लोग नहीं जाएंगे लेकिन उससे पहले कुछ कार कैम्पिंग और कुछ ऐसे चोटे- कहां जा रहे हैं शीवी आज गूमी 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 तो शीवी बड़ी एकसाइटीड है गूमने जाने के लिए और सबसे बड़ी बात है कि हमें लगबग 2-3 किलोमेटर का पैदल ट्रैक करना है तो इसको और भी जादा मजे आएंगे और हमारे तो पसीने चुटने वाले ह कहीं कहीं सीवी चल भी पड़ती है पैदल लेकिन वहां पर चड़ाई है तो उठाना पड़ेगा इसको शीवी करो जैशी किशना करो ये वाँ भई वाँ आज तो बड़े जल्दी जल्दी करें साब कुछ खुश है ना गूमने जा रही हूँ भी तो हम लोग पहुंच गे एज्जू यहां रिल्वे फाटेक है स्टेशन भी है गाड़ी रुखती है स्टेशन तो क्या चोटा मोटा यहां पर मिलेंगे हमें हमारे दोस्त तो ये एज्जू से ही एक लिंक जाता देखिए ये लिंक जाता है लट बढ़ोल की तरफ तो इस वाले लिंक पर हम लोग घ साथ वगेरा और कुछ और खानी पीने की चीज़े क्योंकि हम उपर जाके कुछ बनाएंगे खाएंगे देखिए पीछे आरिये गाड़ी दिख रहे होगी आपको हैरियर तो हैरियर वाले गवंडी साथ में है इनको आज ट्रैक करवाएंगे पहले ही दिन एक दो दिन होए इनको अभी आए होए तो यह रहे हमारे गवंडी यहां पंगा सर्प्राइज तो देखिए कौन आया है नहीं बस मैंने बताया था कि यारियर आरी पिछे से गाइस देखिए गवंडी आ रहे हैं समझी गए होंगे लोग कमेंट आ रहे थे वहला सागर भाई से क्योंनी मिल शीवी आर यू रेड़ी या रेड़ी चलो पैदल चलो फिर या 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 तलो तलो बहुतल पकड़ो दूसरे हाथ में देखो वाई सीवी ट्रेक करेगी यह आगे रहा गेट मंदिर का और यह रोड था जो की एजू से गूंकिया था वैसे हम पैदल आते हैं घर से जितनी वार भी आते हैं चोड़ दो दूसरे फ्लेड़ा में चलती है यह एक अंडू से भी है दखो शिंगल अरे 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 लुड़क गया आप त अरे शिवी बेशती हो रही है ऐसे चलो अब अब दबा दबा उंगली कर रहे हैं मौह पर चुप वहीं बहुत धमकी देती है यह आज गला में हूं चलो फड़ा बड़ चलो दौर लगा वह एक यह रागे मंदिर का गेट जैमा महिश्वरी यार काफी अच्छा गेट बन अब तो तहले छोटा सा गेट था इतनी ठंड ने होगी शॉल जैकेट हो भाई एव बानु ने ने सोचा को अब परफ के पाड़ में जा रहे हैं जब थक दाजती है तो मममा करती है जब चलने का मूड हो तो लेट गई है वेरी गुड भागो चलो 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 अब यह हम लोग हैं बीच रास्ते में हालक बगादा हमने कर लिया है उदर एक रेनिंग शल्टर है वहां पर पहुंचेंगे तो अल्मुस्ट हाफ रास्ता हमारा हो गया हां और एक चीज़ नोटिस कर रहा हूं मैं यहां पे जो है पेड़ों की कटाई बहुत जादा होग अब हम अल्मोस्ट पहुंचने वाले बानु और ठागर ठकें बहुत आ रहा है तो मेरे तो कंदेव शीवी थी भाई तो बानु का कंदेव भी दो जैकेट है अभी और चलना शीवी अभी जैके पास नहीं पहुंचे हम बस 10 मिनट तो अभी हम लोग पहुंच गया यह जंगल है सागर भाई यहां से जावाब नीचे फिर आभी जाना अकले ठीक है आराम से बोला था दूसरा सब्द नहीं बोला गया भाई से जब आने की बात कि सच में बहुत घना जंगल है यह बिल्कुल एंड में हम पहुंच गये पहुंचने वाले मंदीर के पास और संसे के टाइम पर तो जी हम लोग पहुंचने वाले हैं माता जी के मंदीर में और यह लास्ट में जो पॉइंट है बहुत ज्यादा संदर है आप लोग देखी सकते हो कितना ज्यादा ब्यूटिफुल है यह सामने गेट है मंदीर का और हम लोग पहुंच गए मेरे खाल से आदे घंटे में बड़े अराम से मैंने बवानू को ड्राया था कि दो घंटे लेगे उसको तो चलानी जाएगा लेकिन बानू अराम से पहुंच गी आदे घंटे में पहुंच गया मैं झाण वेली और कुक और शीबी भी पहुंच गयें लेकिन यह बस ऐसी पता नहीं दोनों क्या किया किसाफ करने से क्या हो गए फिर बैठ जाएगी कहीं यार भाई पता क्या होता है मुझे लगा कि यार देखो क्यूंकि मतलब बहुत दिन बाद जा रहे हैं ट्रैकिंग पे और वीडियो भी बनानी होती है फिर यहां शंसेट के बाद एक दम से अंदेर आओ जाता है तो बड़िया हम टाइम से पहुंच गए है सागर भाई को थोड़ा सा जूट तो बोलना ही पड़ता नहीं तो लेट हो जाते ही कोई बाद नहीं गाईज गवंडी पहुंच गए है और पहले हम जाएंगे सीधा मंदिर दर्शन करेंगे फिर हम अपना कुकिंग बगेरा जो भी है पाटी शाटी वो करेंगे जय मातादी तो वो दिखिए सामने वो रहा मंदिर और थोड़ी दूरी थोड़ी ही कुछ ही मिन्टों में हम पहुंचने वाले हैं मंदिर में आपको भी दर्शन करते हैं माता रहनी के और यहां पर देखिए नई सीधियां बनी है नई छट बनी है बहुत सुंदर तो पहले तो यहां पर ऐसा ही था कुछ ही इस तरह का और अब जो है बहुत खुबसूरत बन गया है बहुत ही जादा काफी टाइम बाद आया मैं अभ को पता है पकड़ा तो है मेरे को मैं कहीं भी रखो पाऊं वा यार कितना सही बन गया इदर आगे मंदीर में क्या ही ब्यूटिफुल बहुत सुंदर बना दिया मंदीर अरे वा यहां भी ग्रिल बगेरा लगी नजारा देखो यहां से वाव एक यहां देवदार का पेड़ लगा है इकलाता है ना भाई यहां से नजारा अभी हम लोग आगे मंदीर के अंदर थोड़ा देरी बोलूँगा किनकि बहुत शांतिया यहां पे अभी कोई भी नहीं है दर्शन करने वाला सिर्फ हम ही लोग है तो चलो पहले दर्शन करते हैं फिर उपर चलते हैं टॉप टॉप में अच्छे से बना वाख माईस यहां शीव बनारी दोप जब शाबश चाचो से मांगने है मने माची सब्सक्णा को बलो माचीस दे दो बोले चाचु जी को दे माचीस दे वा वाल रा वाल है हुआ हुआ है हुआ है इए फिर दालो भी जाने इडर दालोशको जान आपाणि कुछ अवने के वीचना ना चाहीं फाल हो है इसको दालो चलो जाह पास चलो जाह देनी चये पास जाह देनी चलो लो अब यह अब दर्शन कर आगया है second floor में यहां पैसेा चोटे मंदीर बने है। और यहां से हम जाएंगे अब टॉप में फ्लए जाएंगे जायके किमकि में जाएंगे लास्ट में वहां से दिखाएंगे आपको नजारे ऐसे यार बड़ा ही उमिड साह मुद्ध लक्राइए नजारेतो लगता नहीं दिखेंगे बट फिर भी ट्राइ करते हैं पहले जो यह मंदीर है बहुत छोटा था मतलब इधर यह जो चाहता यह तो थी नहीं जो नीचे वाला फ्लोर मैंने दिखाया वह सिर्फ लेंटर था कुछ भी नहीं था यहां पे भी छोटा लेंटर था लेकिन अब बहुत सुंदर ठाए लें वाई लें और यह पानी का टैंक यह देखो बहुत प्यारा बनावा है और यह है नजारे अभी तक कोई भी पारग्लाइडर वहां पर दिखनी रहा मुझे तो आज यार मौसम ही खराब है कुछ नहीं तो बहुत क्लियर व्यू आता है बिलिंग का इदर से पालंपूर वैजनाथ नीचे का इरिया लटबडोल बगेरा सारे इरियास दिखते हैं यहां से लेकिन पता नहीं क्या हो गया मौसम को संसेट मुझे लग रहा है संसेट भी जेटी खेल जेटि नहीं है इन दोनों पर चलो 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 अब उसको अब नी छोड़े की तेरो को यह ना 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 आगे उन देखा है देवदार का देखो इतना फेला हुआ मैं तो क्या है यह वो कृस्मिस ट्री आगे वाड़ा देवदार है देखो फता निए इसको कटिंग करी ओगी तभी तो ऐसा हुआ है फैल गया है भाई की बात तो में नहीं आना बस भाई का बैक देखिए गाइस ऐसा लग रहा है कोई तबला है गोल सा और वह भी टेटा सा हो गया है यह देखिए गौर करिए आप पर जो काप देखो किसे समान दखना तो रख सकते हैं अब यह हम लोग पहुंच गए यहां सराइं के पास तो सागर भाई को यह ग्राउंड काफी अच्छा लगा तो यहीं पर हम बनाएंगे चाय वैसे जंगल में भी काफी अच्छी जगा है लेकिन वह हम वैसे भी पैदल जाएंगे तो वह वैसे भी देख लेंगे तो अभी यहां पर बनाएंगे चाय यहाँ पर तो divin Riv sound yes, हो सकती है मंदिर की प्रमीशन लेनी पड़ेगी पर यह सराय वगएरा, यहाँ पर खाना बनता है जब भी कुछ भी होता है लंगर बगएरा कुछ भी यहाँ नवरातरे में भी यह तो इधर लगा है, यहाँ पर खाना खाते है खाना खाने की ही जगा है यह देखो इधर चूले लगे हुए है और यहाँ पर लकडी भी है गाइस और गाइस एक खुश खबरी यहाँ पर किसी ने बीर भी पी यह बीर कैन पड़े है अच्छी जगह यहां पर बनाते हैं आराम से रेस्ट करते हैं अब सागर भाई को ज्यादा भूख लगी है तो बनाना भी पड़ेगा फटाफट टेस्ट करके बताओ कैसे बने मैंने बनाए इसमें क्या है सिर्फ टेल में ऐसे डालना और निकल गए पकॉड़े अच्छा यह प्लान कर लिया हम जाएंगे भाई के रूम में और भाई ने बला पालक के पकॉड़े हैं अभी थोड़ी देर बाताते हैं आपको किस चीज़ के इनके रूम में जाएंगे और भाई बनाएगा और हम देखेंगे सब भानू भी बिल्कुल हैल्प नहीं करेगी और यह पाल सब रेडी करके लाई है लेकिन अब सागर भाई उसमें टेस्ट डाले लेंगे अब भानू को टेस्ट करा है टेस्टी बने है तो अब करें लिखा रहे थे बनू कोंडी यह और हम क्या करें पूछ आपने पूछ तो हैं अब ने चाडमारी हूं ना अब हैला दीन है तो किस टीज का इसके उपर बनाएगा चार्ट बनाएगा वह एक्सपिरियंस है न ठेले वाला तो हम लोग आज वार्म अप कर रहें केम्पिंग के लिए साकर भाई आये तो आप केम्पिंग करनी पड़ेगी और आप लोगों की बहुत जाता दिमांड आ रही थी केम्पिंग की तो करेंगे अभी आज तो नहीं आज तो आप लोग यही बस हम यही पार्टी सी कर रहे हैं पार्टी क्या पिकनिक सी कर रहे हैं यहां बन की चाय और यहां देखो पकोड़े रखे हैं और यहां पर बनने वाली है चार्ट यह भी आलमोस्ट बननी गई तो मज़ा आएगा मस्त पिकनिक होने वाली है हमारी और साथ में हो रहा है संसेट भाई की इच्छा पूरी हो गया संसेट के साथ चाय होगी बनके रेड़ी चालो भई हमें पकोड़ा एक एक बचाए सब का क्योंकि हमने पहले निप्टा दिये यह कर गारा एıl पूतर में देर्यू ने यह देरी हूँ देहिँशिब हमें इंदीक कर देकर गणियोटी भी सिखें भी सिखो हिव यह देगी मुझा है इुक्त है ओन भी आदेगए इabishing में क्र IG वरीड़ी दो मान ने वी वेडसिसमें आलूने अलू है बिल्कुल फ्लेवर आया पूरा हो मदलब जो रियल होती है ना बिल्कुल वैसी हमारा खाना पीना हो गया है जो भी ब्रेक था छोटा मोटा चलो बढ़ते हैं नीचे की तरफ हां ममा क्या हुआ हुआ है अभी जो अंधेरा अंधेरा सा फील हो रहा हुआ देखो वो जंगल कितना डरावना सा लग रहा है वह भाई मोर्चा समालना पड़ेगा देखते हैं सागर भाई अके लेगा भाई आप हमाबाद में आएंगे ठीक है तो यार काफी अंधेरा हो गया जैसे हुआ वैसे एकदम से अंधेरा हो गया और इधर आगे पुराना गड़ बोलता है वहां पर मतलब शिपजी का मंदीर है छोटा सा वह नहीं जा पाए हम लोग वैसे वहां पर ऐसा कुछ खास है नहीं लेकिन अच्छा है ट्रैक लेवल का हो गया कैमरा में आपको पता है कि थोड़ा कम अंधेरा दिखता है लेकिन फिर भी काफी डार को गया है इस वाल एरिया में तो सच में डर लग सकता के लिए बंदे को 15-20 मिनिट बात चले न कोई यहां से तो और ज्यादा अंधेरा हो जाएगा वैसे यहां ज्या बाई जैकारा लगाते हुए काफी अंधेरा हो गया यहां पहुंसते पहुंसते मतल पूरी इवनिंग होगी अच्छे से तो बढ़िया से दर्शन होगे और अच्छे से हमारा पिकनिक भी होगे खाना पीना भी हो गया तो मजा आया आज का दिन काफी अच्छा रहा बढ़ सब्सक्राइब अच्छ्राइब हो हाँ फारव करने तो बढ़िया अगर आप भी घुमने आते तो जा सकते हो गड़ वाली माता किसी को भी हो की सबको बता माता महिश्वरी का मंदिर गड़वाली माता का तो अभी सागर भाई और भानू हमारे गड़ चलो गए हाँ दाम है भाई को एक ही इच्छा है बस अब धाम खाने की है तो कहीं भी धाम होगी तो अब ले के जाना पड़ेगा भाई को एक कांगड़ी धाम एक मंदिराली धाम दोनों की लाएंगे तो चलो भाई को कौन सी धाम पसंद आईगी देखते है ओह ये खड़ी है हमारी गाड़िया गाड़ियों गुमाते हैं और चलते हैं अपने अपने घर अब सागर भाई भी माच ली होगे अपना घर ले लिया है भाई और देखो भाई की गाड़ी कितनी छोटी लग रही है बिना टेंट के तो गुमाती हमने गाड़ियां और चल पड़े हैं अपने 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 रास्ते सागर भाई को बोल दिया हमने टाटा बाई बाई तो दोस्तों यह आपको वीडियो हमारी कैसी लगी बताना इस तरह की वीडियो आप लोग देखना पसंद करेंगे नहीं गाउं में हमारे बीड में जितने भी चोटे मोटे जो भी पॉइंट्स हैं मंदिर हैं टूरिस प्लेसिज हैं चोटे मोटे वो सब हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे और यह हमारा यह सफर सागर भाई की साथ और भी ईजी हो रहा है क्योंकि हम दोनों साथ में जब जाते हैं तो बढ़िया लगता है बाकि यह मैंने अब नया जो मुवाइल ओल्डर होता है वो लगाया इससे जो है व्यू अच्छा आएगा अभी तो नाइट का टाइम है लेकिन जब हम दीन में शूट करेंगे तो आपको दिखाएंगे काफी बढ़िया इससे आ रहा है वीडियो अच्छी बन रही है बताना आप लोग कमेंट करके कैसा है यह वीजन बड़ी गाड़ी आ रही है रुपना पड़ेगा देखिए फुल लोड़ीड गाड़ी है तो दोस्तों अब हम लोग मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को गरदो लाइक चैनल को अरदो सुब्सक्राइब और अच्छे चो कमेंट करना ना भूले चलिए फिर टाटा बाई बाई